हेलो दोस्तों वेलकम बैक तो मेंग चैनल आज मैं स्पेशल वीडियो के साथ आए कैसे आपको गूगल से फोटोस डाउनलोड करके उसको एक्स्टाइक कैसे करते हैं पहले गूगल से एक अनॉंस्मेंट आया था कि उनका पॉलिसी चेंज हुआ था पहले से अनॉंस्मेंट आते रह रहा था कि 1st जून के बाद जो भी फोटोस आप ले रहे हो सेव कर रहे हो अपने मोबाइल में और भी गूगल फोटोस में पूरा काउंट होगा आपके 15 GB फ्री स्टोरेज में ठीक है पहले हाई क्वालिटी के कितने भी अनलीमिटेड था कितने भी फोटोस लो अ पूरा फोटोस को डाउंलोड कर सकते हो जो भी आपने अभी तक लिया है क्योंकि 15 GB अगर क्रॉस कियो तो आपको पे करना पड़ेगा उसलिए आपको एक्सपोर्ट कर लो फोटोस को और पूरा स्पेस को आप वहाँ पे प्री अप कर दो क्योंकि यह फोटोस तुम आपने अगर कुछ भी देखेंगे तो कहीं पे पूरा फ्री नहीं मिलेगा आपको आपको स्टोरेज खरीद नहीं होगा इससे अच्छा आप फोटोस जब भी लेते हो उसको डाउनलोड करके कहीं पे सेव करते हो नहीं तो फोटोस का एक आलबम भी बना सकते हो तो वही मैंने इस जिप फाइल बनके आता है तो ये जिप फाइल की अनजिप करता हूँ तो ऐसे एक फोड़र बनता है तो फोड़र के अनदर क्या प्राब्लम है ? जाकर दे को देखता हूँ तो फोलडर में फोटोस है ये सब मेरे फोटोस ही है सब कुछ तो ये LAwe में आ गया इसको open भी ने कर सकते हैं पर Google इसी तरह से इसको download करता है पर इसको extract करने के लिए एक आसान तरीका मैंने जो find out किया तो वो आपको मैं बताने हो लाँ वो ही है यहां पर जाके देखेंगे तो take out helper बोलके एक tool है online online में यह मिलता है इसको download कर सकते हैं तो इसके लिए क्या चाहिए आपको यह अगर एक्स्ट्राइट करने के लिए अगर यह टूल आपको software है यह इसको अगर आपको यूज करना होगो तो आपको यह python latest यह भी एक software है python तो इसको भी आपको download करके रखना पड़ेगा आपने लैप्टॉप में तो इसका latest version 3.9.5 है अगर windows का है तो यहाँ पर जाके download करके इसको install कर लो तो install करने के बाद आपको यहाँ पर एक python को folder c program files में बन जाता है तो इसके बाद आपको command problem भी जाके पूरा execute करना पड़ेगा आपको easily पूरा जो भी है json files उसको extract करके आपको देदेगा जितना भी आपने अभी तक 15GB या 20GB 30GB कितना भी आपने download करके रखा है एक एक क्लिक में पूरा यह हो जाएगा आपको extract हो जाएगा और पूरा photos आप Google photos से delete कर सकते हो ताकि free up कर सकते हो space तो यहां पर जाके मैं बताता हूं आपको कैसे करना है थोड़े comments execute करने में मैं command line में जाता हूं cmd command prod बोलते हैं इसको run as administrative करो yes मैं करता हूं हां तो यहां पर क्या-क्या command मैं execute कर रहा हूं उसको copy कर लो मैं यह description में डालता हूं पहले मेरको जानना है कि मेरा python जो भी वर्शन install है वो सही है कि नहीं चेक करना है latest है हां मेरा बैस latest है 3.0 के उपर जो भी वो latest है वो चेक कर लिया है मैंने उसके बाद यह related software कुछ versions इंस्टॉल करना पड़ता है ताकि आपको यह जो टूल उन्होंने google photos के लिए जो create किया है यह run होने के लिए आपको कुछ command यहां पर execute करना पड़ता है यहां पर चलाना पड़ता है तो उसके related जो software से यह run करने के लिए जो software से वह भी download हो चाहता है तो मैं यहां पर चेक करता हूं तो related software है कि नहीं है मेरे पास मैंने अल्रड़ी यह trial किया है तो इसलिए अल्रड़ी मेरे पास install होगे आपके लिए होगा तो पूरा रन होता है यह automatically यह comment अभी मैं सीधा python के folder में जाके सब activities करना चाहता हूं तो सीधा मेरे को python के फोल्डर के अंदर चले गया मैं यह comment यूज करके अभी मैं python जहां इंस्टॉल किया हो फोल्डर के अंदर चले गया उसके अंदर जाके specifically मेरे को और भी इसको भी मैं run कर लेता हूं यह software के भी यह भी run करने के बाद मेरे को पूरा requirement satisfied हो गया इदर तो इसलिए यह बोल रहा है कि मेरे पास अभी directly जाके मैं extract करने का command मैं चलाने हो इदर तो जाके मैं इसको select करके जो command है वो directly मैं इदर डालता हूं वो command के बारे में भी आपको बोल देता हूं यह command है direct command जिसमें आपको Google डिरेक्ली यह Google photos take out का helper file को helper का software को आप python वाया python आपको यह जाके access कर रहे हो और उसमें बोल रहे है कि input folder क्या output folder के है तो input और output folder यहां पर मैंने दिया है तो इसका command इदर इन्होंने अल्रेडी दिया है description में जो यह link मैंने description में डाल देता हूं आपको सब पता चल जागा यह देखते ही तो यह है यह comment final comment Google photos input and output folder का यह comment आपको run करना input folder का path output folder का path और divide by dates मैंने अगर मैंने extract किया तो मेरेको पूरा year-wise और month-wise मेरेको photos को पूरा record extract करने जागा यह comment दिया तो ठीक है तो मैंने वह ही किया है यहां पर मैने जैसे दिया है पूरा path दे दीया जो पाथ आपको देना है मैं बताता हूं यहांपे तो आपको जब extract करते हो तो यहां से मैंने एक्स्टाइक करते हो है रन्नों है लग गया पूरा एक्स्टाक्ट कर रहा है तो पूरा फोटो में इसकाई कर और करके YEAR wise देखते हैं गए तो देखेजिघे क्या गधा है देखो इदर YEAR wise मिवड़़ एक्सटाक्ट हो रहा है तो इससे मिरेको पता चल्गे कि मेरा जो भी मेंने जो 20 साल में मैंने फोटोस लिया तो फूरा मेरे को यहां पे एक्सटर्क्ट हो टॉकर आ रहा हो है तो मैं पर जेसन फईल्स से अभी पूरा एक्सटर्क्ट होकर मेरे फोतोस में तो यहां पर एक बार चेक कर लो जोबी मेइन फोटोस आपका पूरा एक्सक्रैक्ट हो गया इधार तो मेरा पूरा फोतोष एक्सराक्ट हो अभी just फैल्स नहीं भीनी नहीं दिख रहा है तो मेरा फोटोष एक्सक्रैक्ट हो गया है घूंकर गूगल फोल्टीृस कि बहुत सरे फोटोस लेके रखेते हैं अभी आपको थोड़ा स्पेस ये कम करने के लिए लिमिटेड फोटोस लेते आओ जो अन्मांटड ये फोटोस है उसको डारेक्टली डेलीट मालत हो ताकि आपको स्पेस जाधा मिलते रहेंगे क्योंकि ये 15 जी भी तो आपको आराम स आपको ये ये टा सी